Hello everyone, this is Pooja and welcome back to my channel. आज हम बात करेंगे टेस्ट नंबर सिक्स पे और हमारा टॉपिक है Digestive System. सुबह ही मैंने आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दे दी थी कि आज हमारा जो टेस्ट होगा वो Digestive System पे होगा। I hope आपने प्रिपरेशन कर ली होगी। तो अराउंड थर्टी फाइव क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पे। इन क्वेश्चंस के आपको आंसर करना और ये सभी क्वेश्चन जो हम डिस्कस करने वाले हैं ये है आपके PYQ, क्योंकि हम यहाँ पे रन कर रहे हैं PYQ test series, वो भी टॉपिक वाइज। पहले हम बायो को खत्म करेंगे, आफ्टर that हम केमिस्ट्री और फिजिक्स पे बातें करेंगे। तो टोटल टेन टेस्ट आपके यहाँ पे होंगे टॉपिक वाइज, ठीक है। अभी तक मैंने यहाँ पे ऑलरेडी फाइव टेस्ट डिस्कस कर लिए, जहाँ पे cell, cell theory, cell structure पे हमने डिस्कशन किया था, different kind of exocrine and endocrine glands पे हमने डिस्कशन कर चुके हैं और हमने यहाँ पे circulatory system पे भी डिस्कशन कर लिया है। आज हम बात करेंगे Digestive System, मतलब हमारे पाचन तंत्र के बारे में, जिसमें कई सारे ऑर्गन इन्वॉल्व होते हैं। हमारा liver, small intestine, large intestine, pancreas, ठीक है, स्टमक, ये सभी लोग यहाँ पे इन्वॉल्व होते हैं और different kind of juices, different kind of enzymes यहाँ पे सिक्रेट होते हैं, जिससे हमारा खाना डाइजेस्ट होता है। और खाना डाइजेस्ट होने के बाद हमें ग्लूकोज मिलता है, हमें एनर्जी मिलती है, जिससे हम अपने डेली वर्क को करते हैं, डेली काम को करते हैं। तो आइए हम इसी Digestive System को यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। ये जो PYQ test series है ये आपके सभी वन डे एग्जाम के लिए, आपके स्टेट पीसीएस एग्जाम के लिए, CUET exam के लिए, सभी के लिए यूजफुल है। तो बिल्कुल आप अपने फ्रेंड्स को भी सजेस्ट कर सकते हैं और ज्यादा से ज्यादा बीच में लोगों के साथ लिंक को शेयर आपको करना है, ठीक है। सो, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, ट्राई टू आंसर it. पहला क्वेश्चन कहता है, which membrane bounded cell organelle consisting of small sac like structure surrounded by the single membrane serve as the cell digestive system. ठीक है, यहाँ पे हमें इस वर्ड को पकड़ लेना है, पूछ लिया गया है about the cell digestive system and allow material taken from the outside the cell degrade and digest obsolete component of the cell. तो यहाँ पे सिंपल सी बात है, बात हो रही है कि वो कौन सी सेल है जो कि डिफरेंट काइंड ऑफ बैक्टीरियाज को मारने का काम करती है। कोई सेल अगर इफेक्ट हो गई है, इन्फेक्टेड है, उसको डिस्ट्रॉय करने का काम करती है और फिर खुद भी डिस्ट्रॉय हो जाती है। तो basically suicidal bag of system या suicidal bag of human body कौन है? आंसर हो जाएगा lysosome. So correct answer is option number one. ठीक है, नेक्स्ट अगला बोला गया है about the HCl, hydrochloric acid is secreted in which part of our digestive system. तो HCl का सिक्रेशन कहाँ होता है? जब हम खाना खाते हैं तो जैसे ही हम खाना खाते हैं तो हमारे जो ये सलिवरी ग्लैंड्स हैं, हमारे जो लार ग्रंथियां हैं वो एक्टिव हो जाती हैं और खाने का पाचन स्टार्ट कर देती है। तो खाने का जो डाइजेशन स्टार्ट होता है वो हमारे माउथ से होता है और उसके बाद यहाँ पर ये जो फूड पाइप है तो खाना फूड पाइप से स्टमक तक जाता है और जैसे ही खाना स्टमक में पहुंचता है तो स्टमक में जनरेट होता है HCl, जिसको हम हाइड्रोक्लोरिक एसिड कहते हैं और ये हमारे खाने को एसिडिक कर देता है, खाने को अम्लीय प्रकृति का बना देता है। ठीक है, तो यहाँ पे पूछा है कि HCl कहाँ पर सिक्रेट होता है, तो आंसर हो जाएगा हमारे स्टमक में, हमारे पेट में आपको देखने को मिलेगा HCl, मतलब ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट है, which part of the digestive system receive secretion from the liver and the pancreas? अब यहाँ पर देखिएगा लीवर, तो लीवर में फॉर्मेशन होता है बाइल जूस का और वो बाइल जूस जो बना है वो इकट्ठा हो जाता है गॉल ब्लैडर में और गॉल ब्लैडर, ब्लैडर से वो सिक्रेट होके कहाँ पर जाता है। वैसे ही जो पैंक्रियाज है जो कि एक मिक्स्ड ग्लैंड है, मिक्स्ड ग्लैंड इसलिए बोला गया है क्योंकि एंजाइम के साथ साथ हार्मोन को भी सिक्रेट करता है। प्रीवियस सेशन में मैंने आपके साथ डिस्कस किया था कि ये जो पैंक्रियाज है ये इंसुलिन नाम के हार्मोन को भी जनरेट करता है, राइट। तो पैंक्रियाज से जो एंजाइम जनरेट होते हैं एमाइलेज, ट्रिप्सिन वगैरह, वो कहाँ पर जाके मिलते हैं? तो ये पूरे जो एंजाइम्स वगैरह हैं वो पहुंच जाते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन, मतलब हमारी छोटी आंत में। ठीक है, small intestine is the right answer, option number four. Actually अगर क्वेश्चन आता है कि खाने का डाइजेशन कहाँ पर स्टार्ट होता है तो आपका आंसर होगा कि माउथ से खाने का डाइजेशन स्टार्ट हो जाता है, लेकिन खाने का कंप्लीट डाइजेशन कहाँ होता है? तो खाने का जो कंप्लीट डाइजेशन है वो आपके स्मॉल इंटेस्टाइन में, मतलब हमारी छोटी आंत में होता है। क्लियर है? Next, which of the following is the indigestible portion of our diet essential to the health of the digestive system? अब यहाँ पे हम जब खाना खाते हैं तो खाने में बहुत सारी चीजें होती हैं, हम दाल चावल रोटी सब्जी सब कुछ खाते हैं जिसमें फैट, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और फाइबर्स होते हैं। तो फाइबर जो होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है, हमारे digestive system के लिए। जो हमारा स्टूल होता है उसको स्मूथली पास करने के लिए, अनडाइजेस्टेड फूड को बॉडी से रिलीज करने के लिए फाइबर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, ठीक है, option number two is the right answer. In the human digestive system, which of the following enzyme convert protein into the peptones and peptones? इनमें से कौन सा एंजाइम है बेसिकली जो प्रोटीन के डाइजेशन के लिए एक तरीके से रिस्पॉन्सिबल है? एक्चुअली जब प्रोटीन का डाइजेशन होता है तो प्रोटीन का डाइजेशन कंप्लीटली होने के बाद वो अमीनो एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। तो हमारा लास्ट जो टारगेट है वो क्या है? अमीनो एसिड। प्रोटीन को कन्वर्ट करना है अमीनो एसिड में। तो जैसे अगर हम खाना खाते हैं, खाने में कुछ प्रोटीन होता है तो सबसे पहले तो आता है बाइल जूस, और बाइल जूस करता है इमल्सिफिकेशन करने का काम, मतलब बड़े-बड़े जो प्रोटीन के टुकड़े हैं उनको छोटे-छोटे छोटे-छोटे प्रोटीन में कन्वर्ट कर देता है, जिससे डाइजेशन की जो प्रोसेस है, प्रोटीन के डाइजेशन की प्रोसेस फास्ट हो सके।
उसके बाद कुछ एंजाइम्स आते हैं जो प्रोटीन को पेप्टोज में कन्वर्ट करते हैं। उस एंजाइम का नाम क्या होता है? आंसर हो जाएगा आपका पेप्सिन। पेप्सिन एंजाइम प्रोटीन को पेप्टोज में कन्वर्ट कर देता है और फिर बाद में ये एमिनो एसिड में कन्वर्ट हो जाते हैं। नेक्स्ट है, in which of the following part of the human digestive system is the digestion of food completed? कौन सा पार्ट है जहां पे खाने का कंप्लीट डाइजेशन हो जाता है? तो अभी मैंने आपको सिखाया है स्मॉल इंटेस्टाइन, हमारे जो छोटे आंत है वहां पर कंप्लीटली खाने का डाइजेशन होगा। अब एमाइलेज एंजाइम जो है वो कहाँ पर पाया जाता है? ठीक है, amylase, lipase, different kind of you know enzymes आपको देखने को मिलते हैं और ये आपको सलाइवा में देखने को मिलता है। तो एमाइलेज वगैरह, टाइलिन एक एंजाइम होता है, तो टाइलिन आपको देखने को मिलता है सलाइवा में, मतलब लार ग्रंथियों से निकलता है। तो ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल करेक्ट है। Which of the following gland or organ in the human body secrete bile juice? इनमें से बाइल जूस को कौन सिक्रेट करता है? तो आंसर हो जाएगा आपका liver. Liver is the right answer. ठीक है। Which of the following is the largest gland in the human body? हमारे शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो आंसर हो जाएगा लीवर है। ठीक है, liver is the largest gland of the body, so correct answer is option number three. इसको हम लेबोरेटरी ऑफ ह्यूमन बॉडी भी कहते हैं। चलिए क्वेश्चन रिपीट हो गया है तो इस क्वेश्चन को मैं स्किप कर देती हूँ। ठीक है, चलिए फर्दर डिस्कशन करने से पहले यहाँ पे अगर आप टॉपिक वाइज test series लगाना चाहते हैं तो आपको नाइनटीन टेस्ट मिलेंगे टॉपिक वाइज और वो भी डिटेल सोल्यूशन के साथ। तो आप बायोलॉजी की test series को ज्वाइन कर सकते हैं जो आने वाले हर एक वनडे एग्जाम के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगी। मोर इन्फॉर्मेशन के लिए आप Pooja Jain क्लासेस एप्लीकेशन पे विजिट कर सकते हैं और ये एप्लीकेशन प्ले स्टोर पे अवेलेबल है। ठीक है, Which of the following statement is incorrect? तो इनमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है? पहला बोला है कि लीवर सिक्रेट करता है बाइल जूस, सभी को पता है, ठीक है। लीवर जो है वो लार्जेस्ट ग्लैंड होता है ह्यूमन बॉडी का, okay fine. Liver is situated in the upper part of the abdomen on the left side. Upper abdomen में अपर लेफ्ट साइड पे ही आपको देखने को मिलता है और लीवर जो है वो रेडिश ब्राउन होता है। इनकरेक्ट कौन सा है? तो ये अपर पार्ट ऑफ एब्डोमेन में आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो आप मुझे बताएंगे कि लीवर की लोकेशन कहाँ है? लीवर की लोकेशन हमारी बॉडी में कहाँ पर देखने को मिलती है? आप आंसर करेंगे मुझे, ओके जी। तो यहाँ पे थर्ड स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, रिमेनिंग आर करेक्ट. नेक्स्ट है, वो कौन सा ऑर्गन है जहां पर ग्लूकोज ग्लाइकोजन में कन्वर्ट होता है? ठीक है, ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में कन्वर्ट होने की जो प्रोसेस है वो ग्लाइकोजेनेसिस के नाम से जानी जाती है और ये प्रोसेस कहां पर होती है? लीवर में होती है। लीवर को हम लेबोरेटरी ऑफ ह्यूमन बॉडी के नाम से भी जानते हैं। Okay, option number A. Which of the following organ of the human body produce urea? अब यूरिया जनरली जब भी यूरिया दिमाग में आता है, यूरिन दिमाग में आता है, तो हम किडनी की तरफ भागते हैं, लेकिन यहाँ पे जो यूरिया साइकिल होती है, यूरिया का जो फॉर्मेशन होता है वो हमारे लीवर में होता है। सो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर।
एमाइलेज एंजाइम कहाँ पर पाया जाता है? तो ये हमारे सलाइवा में जो लार ग्रंथि होती है, एमाइलेज, टाइलिन जैसे आपको एंजाइम पाए जाते हैं, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सलाइवा। नेक्स्ट, अब यहाँ पे बोला जा रहा है which of the following enzyme found in the saliva of the human body which break down starch into the simple sugar. तो वो कौन सा एंजाइम है जो सलाइवा में पाया जा रहा है और वो स्टार्च को कन्वर्ट कर रहा है सिंपल शुगर में? सो आंसर हो जाएगा एमाइलेज। एमाइलेज जो है यहीं से आपके खाने का डाइजेशन स्टार्ट हो जाता है। अभी जो पेप्सिन और रेनिन होते हैं ये प्रोटीन के डाइजेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। नॉर्मली बच्चों में रेनिन पाया जाता है, एडल्ट में रेनिन नहीं पाया जाता, और पेप्सिन प्रोटीन के डाइजेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल आपको देखने को मिल जाएगा। क्लियर? नेक्स्ट है salivary amylase which is contained in saliva digest and convert it into maltose. तो यहाँ पे देखिएगा बेसिकली जो अमाइलेज है वो हमारे खाने में जो कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट है, हमारे खाने में जो स्टार्च प्रेजेंट है, उसको वो माल्टोज या फिर शुगर में कन्वर्ट करता है। ये सभी आए हुए क्वेश्चन है, ऑलरेडी पूछे गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट है the pouch connect to the junction of the small intestine and large intestine is called. यहाँ पे एक पाउच जैसा स्ट्रक्चर है जो कि स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन के बीच में होता है, उसे हम किस नाम से जानते हैं? तो इसे हम सीकम के नाम से जानते हैं। क्या बोलते हैं? सीकम। ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट है। Which food required a longer small intestine to digest food? अब यहाँ पे जो स्मॉल इंटेस्टाइन की साइज होती है वो डिपेंड करती है एनिमल से एनिमल पर कि आप किस तरीके के खाने को कंज्यूम कर रहे हैं, करेक्ट है। यहाँ पे जो एनिमल आपके हर्बीवोरस होते हैं, मतलब जो ग्रास वगैरह खाते हैं, उनकी बॉडी में जो स्मॉल इंटेस्टाइन की साइज होती है वो बड़ी होती है, जबकि जो आप अगर देखेंगे जो कार्निवोरस होते हैं, जो मीट वगैरह खाते हैं, ऐसे एनिमल की जो स्मॉल इंटेस्टाइन की साइज होती है वो स्मॉलर होती है। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि कौन से ऐसे एनिमल है जिसमें स्मॉल इंटेस्टाइन लार्ज मिलेगी, तो वो एनिमल जो ग्रास को कंज्यूम करते हैं, जिसमें सेलुलोज ज्यादा पाया जाता है, तो सेलुलोज को डाइजेस्ट होने में समय ज्यादा लगता है, इसलिए स्मॉल इंटेस्टाइन की साइज भी ज्यादा होगी। ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इन रूमिनेंट, अब ये क्या होते हैं, ऐसे एनिमल जैसे कि काऊ वगैरह आपने देखे होंगे जो जुगाली करने वाले एनिमल होते हैं, पहले खा लेते हैं, फिर आपने कभी किसी गाय को देखा होगा वो खा लेती है और फिर कहीं पे कोने में बैठकर वो यू नो च्वी करती रहती है, वो वापस खाना लेकर आते हैं और वापस उसको च्वी करते हैं। तो ऐसे एनिमल्स के बारे में बात हो रही है, ठीक है। ऐसे कैटल्स, उनके शरीर में एक बैक्टीरिया पाया जाता है जो कि उनके डाइजेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है और सेल्यूलोज को डाइजेस्ट करता है। तो वो बैक्टीरिया कहाँ पर पाया जाता है, तो उसको हम क्या कहेंगे, रुमेन। Option number one.
ठीक है, इस तरीके के जो एनिमल्स होते हैं आप देखेंगे, ठीक है, इनका ये फूड पाइप है, ये खाने को यहाँ पर लेकर आते हैं और वापस फिर वापस लेके जाते हैं और उसको फिर च्वी करने का काम करते हैं। Okay, the digestion of carbohydrate like starch begin in which part of the following part. तो स्टार्च के डाइजेशन की बात हो रही है, तो स्टार्च का डाइजेशन मैंने आपको सिखाया है, माउथ में स्टार्ट होता है। वहां पर आप देखेंगे सलाइवा से एमाइलेज एंजाइम आता है जो कि खाने को डाइजेस्ट करता है, मतलब कार्बोहाइड्रेट को माल्टोज वगैरह में कन्वर्ट कर देता है, मतलब सिंपल शुगर में कन्वर्ट कर देता है। और माउथ को हम ओरल कैविटी भी कहते हैं और इसको हम बुकल कैविटी भी कहते हैं। तो correct answer is option number 4। Next है where are villi present in the human alimentary canal. अब यहाँ पे हमारा जो फूड पाइप है, जो एलिमेंट्री कैनल है, जो कि स्टार्ट होती है माउथ से और जाती है एनस तक, तो इसमें कहाँ पर आपको फिंगर जैसे स्ट्रक्चर्स देखने को मिलते हैं? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका स्मॉल इंटेस्टाइन में। ऑप्शन नंबर 4 बिल्कुल करेक्ट है। अब यहाँ पे बोला है कि स्मॉल इंटेस्टाइन की साइज क्या होती है, एक जनरलाइज साइज आपसे पूछी गई, तो स्मॉल इंटेस्टाइन की जो साइज है वो 7 से लेकर 7.5 मीटर तक होती है। In which of the following part of the human digestive system is the digestion of food completed? So correct answer is आपका option number 4, it is small intestine. What is the most common symptom of the osteomalacia? Osteomalacia के कॉमन सिम्टम्स क्या होते हैं? तो ये कॉमन सिम्टम्स होते हैं कि बोन में पेन होता है, बोन में पेन होने के साथ साथ मसल में वीकनेस आती है। बाइल जूस कहाँ पर स्टोर होता है? तो हम सभी को पता है कि जो पित्ताशय या फिर आपका जो गॉल ब्लैडर है वहां पर बाइल जूस इकट्ठा हो जाता है। Which enzyme is used for the digestion of starch? तो एमाइलेज के अलावा और कौन से एंजाइम्स होते हैं? तो आंसर हो जाएगा आपका टायलिन। टायलिन करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number 3। What is the largest gland of the human body? Largest gland कौन सा है? तो लीवर आपको देखने को मिल जाएगा। क्वेश्चन इसलिए रिपीट हुए हैं क्योंकि बार बार आए हुए हैं। Which of the function of the hydrochloric acid? HCl का क्या फंक्शन होता है? तो HCl acidic होता है, ये बात हमें पता है। तो HCl क्या करता है? जो भी खाने में बैक्टीरिया प्रेजेंट है उनको मारने का काम करता है, और जो पेप्सिन एंजाइम है उसको एक्टिवेट कर देता है, और पेप्सिन एंजाइम जो है वो स्टमक में बनता है और पेप्सिन एंजाइम प्रोटीन के डाइजेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। सो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? दोनों के दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं। इन्फेंट गैस्ट्रिक जूस कंटेन, अब जो जो HCl मतलब जो आपके स्टमक में जूसेस बनते हैं उनको हम गैस्ट्रिक जूस कहते हैं, और हमारा जो स्टमक होता है उसको हम गैस्ट्रिक ग्लैंड के नाम से जानते हैं। ठीक है, अब किसी इन्फेंट में, किसी बच्चे में कौन कौन से गैस्ट्रिक जूसेस बनते हैं? तो मैंने आपको पेप्सिन और रेनिन में डिफरेंस बताया था कि पेप्सिन जो है वो एडल्ट में होता है, जबकि रेनिन जो होता है वो इन्फेंट्स में होता है। जो बच्चे माँ का दूध पीते हैं या केवल अभी दूध को कंज्यूम करते हैं तो दूध के डाइजेशन के लिए रेनिन की जरूरत होती है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आप देखेंगे ऑप्शन नंबर डी, मतलब लाइपेज, रेनिन और पेप्सिनोजेन। यहाँ पे रेनिन आपको विशेष तौर पे देखने को मिलेगा, ये जनरेट होता है इन्फेंट में।
फिर sodium ion and other carrier ion facilitate absorption of blank. Sodium ion का क्या काम होता है? तो सोडियम आयन का एक बहुत इंपॉर्टेंट काम होता है कि अमीनो एसिड और ग्लूकोज को एब्जॉर्ब करता है। ये जो बिली जैसा स्ट्रक्चर है, जो लार्ज इंटेस्टाइन है, वो क्या करती है, जो खाने में डिफरेंट काइंड ऑफ आयंस थे, मिनरल्स थे, उनको एब्जॉर्ब करती है और सोडियम आयन उसमें मदद करता है। ठीक है, अरेंज द करेक्ट सीक्वेंस। अब यहाँ पे जो ह्यूमन डाइजेशन प्रोसेस है उसका सीक्वेंस आपसे पूछा गया है। तो क्या सीक्वेंस होता है? सिंपल सी बात है, पहले हम खाना खाते हैं, खाना खाने के बाद क्या होता है, वो स्टमक में जाता है, ब्रेक डाउन होता है, डाइजेस्ट होता है, एब्जॉर्ब होता है और फिर बॉडी से रिलीज होता है। यही तो सीक्वेंस होता है, तो वही सीक्वेंस आपसे यहाँ पे पूछा गया है। सो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number P, ingestion, digestion, absorption, assimilation and eggestion. Ingestion मतलब आपने खाना खाया, डाइजेशन आपका खाना स्टमक से स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुंचा और डाइजेस्ट हुआ, फिर वो खाने में जो भी मिनरल्स थे, न्यूट्रिशंस थे, वो एब्जॉर्ब हो गए। एब्जॉर्ब होने के बाद क्या हो गया, वो ब्लड में मिक्स हो गया और बॉडी के डिफरेंट पार्ट तक आपको देखने को मिलेगा एनर्जी, और फिर जो अनडाइजेस्टेड फूड था वो बॉडी से रिलीज हो गया। So correct answer is option number B. In which part of the body digestion of the protein begin. अब यहाँ पे कहाँ पर प्रोटीन का डाइजेशन शुरू होता है, तो आपको मैंने पेप्सिन और रेनिन बताए हैं जो कि स्टमक में पाए जाते हैं। तो स्टमक में आपके प्रोटीन का डाइजेशन स्टार्ट होता है, बट प्रोटीन का जो कंप्लीट डाइजेशन है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। तो दोनों क्वेश्चन अलग अलग है, कहाँ पर स्टार्ट हो रहा है और कहाँ पर कंप्लीट हो रहा है। ओके है जी। Next, complete digestion of food occur in, so simple सी बात है, small intestine. And this is your question of the day. दो क्वेश्चन मैंने पूछे हैं, एक क्वेश्चन है कि लीवर की लोकेशन क्या होती है ह्यूमन बॉडी में, एंड अगला क्वेश्चन है name the hardest material present in the body. हमारे शरीर में सबसे कठोरतम पदार्थ कौन सा है, और वो सब आपको पता है हमारे टीथ में पाया जाता है, तो वो आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में करेंगे। तो दो क्वेश्चन है, दोनों क्वेश्चंस के आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। और नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे प्लांट एंड एनिमल किंगडम पे बेस्ड PYQs पे। So thank you so much. Session अच्छा लगे तो प्लीज शेयर कर देना, पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, एंड टेक केयर।